साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही है। लक्ष्य बैच की ये मैराथन क्लास चल रही है। आ, वैसे मैराथन तो फिलहाल नहीं, रेगुलर चल रही है। आइए सभी जुड़ गए हो, थंबनेल देख लिया, इसी थंबनेल के अंदर मिलेगा। किसी का कोई डाउट नहीं? सभी हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे आपको डेली फ्री क्लास का नोटिफिकेशन और पीडीएफ नोट सब चीज़ मिल सके। देखो यूपी DELED सेकेंड सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर का ये लक्ष्य बैच है, लाइव नंबर फाइव है, पांचवा क्लास है ये। आ, इसके पहले मैं याद दिला दूं, चौथी क्लास में आपने पढ़ा था भाज्य तथा अभाज्य संख्या, अपवर्तक और समापवर्त, ठीक है, या फिर आप इसे गुणज भी बोल सकते हैं समापवर्त को। अपवर्तक को आप विभाजक भी बोल सकते हैं या गुणनखंड भी बोल सकते हैं। अपवर्तक को इंग्लिश में फैक्टर बोलते हैं और ये जो विभाजक वाला है या अपवर्त है इसे मल्टीपल कहते हैं। तीसरी क्लास में आपने पढ़ा था अभ्यास प्रश्न, ठीक है। क्लास नंबर दो में आपने पढ़ा था बोर्ड मास का नियम, चर अचर संख्याएं और सजातीय विजातीय पद। पहली क्लास में साथियों हमने सिलेबस डिस्कस किया था, इसके साथ में एलसीएम एचसीएफ पढ़ाया था, ठीक है, समझ रहे हो बाबू भैया सभी? तो ये पूरा सारी क्लास का हिसाब है जो आज तक चली है। और पांचवी क्लास में आज क्या पढ़ेंगे पता है? का पढ़बा हो राजा बतावा ना। विभाज्यता नियम पढ़ोगे आज, डिविजिबिलिटी रूल, डिविजिबिलिटी रूल अध्याय वन है ये। आ गया सब भाई, चलें। हाँ कमेंट सबके आ रहे हैं। करण गुप्ता, नीलम यादव, आरती राय, शिरोमणि और अफरीन, सचिन सेन। भाई सचिन आजकल बड़ा फेमस है सीमा के लिए, क्या बात है, आए हो का सब लोग? देख रहे हो सीमा सीमा पार करके इंडिया आ रही। ये सब पढ़ाई के लिए नहीं आ रहे हैं, कुछ और के लिए आ रहे हैं। लेकिन याद रखना एक चीज़, मेरा अपना विचार है उस सीमा के बारे में जो सीमा लांग के आई है, कि जो अपने चार बच्चों के साथ अपने पुराने हस्बैंड की नहीं हुई, जिसके साथ उसके चार बच्चे हुए, जो अपने देश की नहीं हुई, वो सचिन की कभी नहीं होने वाली। ये मेरा पर्सनल अनुभव रहा है। चलिए क्लास में बढ़ते हैं। फिलहाल ये जानकारी जरूरी थी, ट्रेंडिंग में है।
दो का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाय टू। चलिए इसको लिखिए। हम्म बढ़िया है, चलें। नहीं आपकी बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ मिस्टर सचिन, वो आपके नाम से मुझे वो सचिन याद आ गया, चूसा गट्टा जैसे। देखो इधर, दो का विभाज्यता नियम, इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिविजिबिलिटी रूल बाय टू। इसकी पहचान क्या होती है? ऐसी संख्याएं जिसके अंतिम अंक, ऐसी संख्याएं जिसके अंतिम अंक यानी लास्ट डिजिट जो है वो जीरो, दो, चार, छः व आठ होंगे, वो दो से कंप्लीटली डिवाइड होंगे। समझ गए ना? याद रखना इनको पेपर में आएंगे, इनसे संबंधित कुछ ना कुछ चीजें, ठीक है। तो ऐसी संख्याएं जिनका लास्ट डिजिट जीरो, दो, चार, छः, आठ होता है वो क्या होते हैं? दो से विभाजित होंगी। जैसे उदाहरण मान लीजिए चार आठ पाँच सात दो नौ जीरो, ये दो से कंप्लीटली डिवाइड है कि नहीं? बोलो हाँ या नहीं। बोलो भैया है या नहीं? बी वाला बताओ, बी वाला दो से कंप्लीटली डिवाइड है या नहीं? अच्छा तो सी वाला बताओ भैया, चला हो। सी वाला है या नहीं? धीरेश कुमार, बिट्टू पासवान, तान्या नाज, पप्पू, रितु, ये सारी संख्याएं टू से कंप्लीटली डिवाइड हैं। उसके पीछे रीजन है कि इनका लास्ट डिजिट जीरो है, इनका फोर है, इनका छः है। एक चीज और सीख लो, एक तीर से दो निशाना। ये सभी सम संख्याएं भी हैं क्योंकि इनका लास्ट डिजिट जीरो दो चार छः आठ अगर इनमें से कुछ भी आता है तो ऐसी संख्या को सम संख्या भी कहा जाता है। चलें आगे, सभी समझ गया एकदम बढ़िया से? तो चलो लगे हाथ बता दो एक। अगर इसमें ए सही है तो आप वन ए लिखोगे कमेंट में, और डी सही है तो वन डी। ये तरीका है, जल्दी करें।
अनुष्का निषाद कमेंट आ रहा है, प्राची यादव, नीलम यादव, हम्म सबका आ रहा है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का डिजिट जीरो दो चार छः आठ में से कुछ भी होगा वो दो से विभाजित है। सवाल कह रहा है कि दो से विभाजित नहीं है, नहीं है जनाब, वो निकालना है। सी वाला सही है बेटा, तो वन में सी सही है। तीन से पूर्णतः विभाजित है, बताओ कौन? तीन से पूर्णतः विभाजित है। तीन पाँच नौ एक दो नौ, इनमें से कौन है बताओ? अभी नहीं बताया नियम ना, रुको नियम बताते हैं चलो। उसने जो मांगा एक सितारा तो मैंने जमी पे चांद उतारा, है ना, सुने हो कि नहीं इसको? और चांद उतारने के बाद फिर क्या हुआ, उसके आगे कहानी बाद में। आ, तीन का विभाज्यता नियम, divisibility rule by three, divisibility rule by three. देखिए ये क्या होता है, ऐसी संख्या जिनके अंकों का योग, लिखो, जिनके अंकों का योग तीन से पूर्णतः विभाजित हो वह तीन से पूर्णतः विभाजित होगी। समझा भैया? छापा। ए आज इंटरनेट बड़ा गंदा चल रहा है का? क्या कह रहे हो? इंटरनेट बड़ा गंदा चल रहा है का हो? सही आ रही क्वालिटी की नहीं? गड़बड़ा तो नहीं रहा है? नहीं तो मैं कनेक्ट करूं और कुछ। थोड़ा रुकना, इंटरनेट में डायरेक्ट डाटा केबल कनेक्ट कर लेता हूं, इसमें वाईफाई से हो सकता है थोड़ा गड़बड़ जा रहा हो।
अब मैंने डेटा केबल से नेट कनेक्ट कर दिया है, चलो। और डेटा केबल बीच में भी आ गई लग रहा है। अबे यार हट जाना तू रे दादा, झांकते रहा झांकते रहा। आइए उदाहरण समझते हैं। जैसे ये संख्या मैंने लिखा नौ आठ सात पाँच, क्या ये तीन से विभाजित है? नौ आठ सत्रह, सत्रह सात, सत्रह तीन बीस चार चौबीस पाँच उनतीस, क्या उनतीस तीन से विभाजित है? क्या उनतीस तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? नो, नहीं। तो अगर ये उनतीस तीन से विभाजित नहीं है तो हम कह सकते हैं पूरे डंके की चोप पे कि अट्ठानबे सात सॉरी पचहत्तर जो है ये भी तीन से पूर्णतः विभाजित नहीं होगी। चाहे तो करके देख लो, तुम्हें यकीन नहीं है तो करके देखो। अट्ठानबे पचहत्तर को तीन से भाग करो, देखो तीन त्रिका नौ, तीन दूना छः, दो बचेगा सत्ताईस, तीन नौ सत्ताईस, पाँच बच जाएगा, अटक जाएगा इसी में। बी वाला ले लो, क्या ये तीन से पूर्णतः विभाजित है? हाँ है। देखो सात सात में से जोड़ो, कितना आएगा जोड़ के बताओ भैया। वंदना कुमारी बताओ कितना आएगा? अभी ये नया नया उतार ली है ना इसलिए। सात पाँच बारह दो चौदह, एक पंद्रह तीन अठारह, अठारह तीन से कंप्लीटली डिवाइड है। सबसे पहला जवाब आया है ऋतु का। अगर अठारह तीन से डिवाइड है तो इसका मतलब ये संख्या जो फलानी वाली ये भी डिवाइड होगी। देख लो, तीन से भाग करो, तीन दूना छः बचा एक होएगा पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, उसके बाद दोनों में एक बार में जाएगा, जीरो बढ़ेगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन एकम तीन, कितना होएगा यार? ये तो पच्चीस हजार होएगा भैया। तब क्या दिक्कत है चाचा, ये पचहत्तर हजार दो सौ तेरह है तो ये पच्चीस हजार तो हो ही जाएगा, सही है, ठीक है। तो सब ही समझ गए तीन का विभाज्यता नियम। चलो एक आध उठी क्वेश्चन है ले लो फिर।
सेकेंड में अगर सी सही है तो टू सी लिखेंगे, अगर ए सही है तो टू ए और डी सही है तो टू डी। बताओ कौन सही है, जल्दी करो, कौन सही है बोलो। श्वेता, आरती पाल, प्राची, नीतीश, गोल्डी सिंह। कह रहा कि तीन से पूर्णतः विभाजित है। भैया जोड़ के देखो सबको, मुझे लग रहा बी वाला सही है। कौन सा सही है? बी वाला ना। देखो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह नौ बीस, पाँच पच्चीस, तीन अट्ठाईस, दो तीस, तीस आएगा। इनको जोड़ो पाँच तीन आठ नौ सत्रह एक अठारह दो बीस उनतीस आएगा। इनको जोड़ो नौ छः पंद्रह पाँच बीस चार चौबीस, चौबीस पाँच उनतीस दो इकतीस आएगा। सात तीन दस पाँच पंद्रह दो सत्रह एक अठारह चार बाईस आएगा। इसमें तीन से विभाजित संख्या कौन सी है? सिर्फ तीस वाली है, तो तीन दो में बी सही है, दो में बी सही है, not B B, B B मत बोलो, रात का टाइम वैसे भी डरावना होता है। समझ गए? तो ये जो चौदह जुलाई तक ऑफर था, जिन बच्चों का पेमेंट फंसा था या कोई प्रॉब्लम थी वो इसे अभी इनरोल कर सकते हैं बीस तारीख तक, ठीक है, जिनका पेमेंट पेंडिंग था या किसी वजह से पेमेंट कैंसिल हुआ था। दूसरी, इसमें आपका एक नया बैच आ रहा है, इसमें जिनका ज्वाइन नहीं होता है, जिसका नाम है सावन बैच, वो जा करके अगर इस वाले बैच में एप्लीकेशन में पेमेंट कर देंगे तो उनको सावन बैच में ऑटोमेटिक इनरोल कर दिया जाएगा, ठीक है। जो बेसिक जीरो से सीखना चाहते हैं ध्यान से पढ़ लें, सिखाने की गारंटी के साथ होती है इसमें क्लास। नीचे नंबर दिया स्क्रीन पर, कुछ भी कहना है तो बोलो। क्वेश्चन नंबर तीन या चार नहीं लिखो। डिविजिबिलिटी रूल बाय फोर, चलो बताओ। कोई बात कर रहा है मैं उन्हें तुरंत ब्लॉक कर रहा हूं।
चलो बताओ। रोहित कभी कभी दर्शन दे देते हैं, कभी कभी नहीं आते, क्या बात है भाई? हम्म, ना बंदी कर रहे हो ना चालुए कर रहे हो, क्या बात है? हमारे यहाँ रिकॉर्ड में तो आपका बंदे चल रहा है। ऐसी संख्या जिनका अंत से इकाई व दहाई से बनी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित होती है, वह संख्याएं चार से पूर्णतः विभाजित होंगी। ठीक है, ऐसे है ना। धीरेश को अब चुप्पे से धीरे से ब्लॉक किया जाएगा। वैसे इसमें आपके दिया भी नहीं, चार से विभाजित नहीं है फिलहाल। चलो देखो भैया, आओ आओ समझते हैं, इनको हटा दो, काहे को दिख रहे हैं रास्ते में, हटो चलो निकलो भागो। अबे रुकना, तू काहे को दिख रहा है, इज्जत को बेइज्जत कर रहा है। सही हट गया ना। देखिए जैसे ये संख्या लिखा तीन चार पाँच जीरो छः चार, इसमें लास्ट से इकाई और दहाई, यानी ये जो लास्ट की दो संख्या है उनको पकड़ो, उनसे जो संख्या बनती है अगर वो चार से कंप्लीटली डिवाइड है, अर्थात इसमें सिक्सटी फोर ऐसा है, तो आप कह सकते हो कि ये पूरी संख्या तीन लाख पैंतालीस हजार चौंसठ भी तीन से विभाजित होगी। सॉरी तीन से नहीं, किससे, चार से, ठीक है। और ये अगर चार से विभाजित नहीं होती है, दो अंक जो लास्ट का है, तो फिर पूरी संख्या भी चार से डिवाइड नहीं होगी। बस ये कॉन्सेप्ट है। ये बी वाला चार से विभाजित है या नहीं बताओ, यस या नो, क्या कह रहे हो? बी वाला चार से विभाजित है या नहीं? बात करने वाले धीरे से ब्लॉक हो जाते हैं बिना आवाज किए।
पढ़ाई पर ध्यान दो, कोई ब्लॉक नहीं होगा, बकता ही करोगे तो फिर गए। ऐसी संख्या जिनका लास्ट का दो डिजिट से मिला करके बनने वाली संख्या चार से विभाजित है, जैसे इसमें लास्ट दो डिजिट फिफ्टी फोर, चौवन, और चौवन क्या है, चार से विभाजित है, बोलो, है ना? तो पूरी संख्या भी चार से विभाजित होगी। चल भैया बताओ, ऑप्शन देखा, क्वेश्चन बाद में देखा, पहले देखा। इसमें बताना कौन चार से विभाजित नहीं है। अबे आठ से क्या शुरू करता है इडियट। बताओ कौन कौन चार से विभाजित नहीं है, कौन कौन चार से विभाजित नहीं है? अनुज बताओ कौन सही है? प्रिया गुप्ता, वर्तिका, प्राची, धीरेश। देखो ऐसी संख्या जिसका लास्ट का दो अंक मिला करके जो संख्या बन रही है वो चार से डिवाइड ना हो। जैसे इसमें लास्ट का दो अंक से 96 बन रहा है, एमा भैया 69 बन रहा है बाबू, एमा 17 बन रहा है, एमा 94 बन रहा है। चार से डिवाइड 94 भी नहीं है, चार से डिवाइड 17 भी नहीं है, उनहत्तर भी नहीं है, पहल का वाला है। तो यानी हम कह सकते हैं बी, सी व डी सही है। परमिला यादव, प्रांजल ठाकुर, गोल्डी सिंह। चलो छापा छापा हो भैया। तो सब भाई चार का विभाज्यता नियम सीख गया। लिखिए पांच का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाय फाइव। थोड़ा मेहनत से पढ़ाना चाहिए ना, अच्छे नतीजे आते हैं।
पांच का विभाज्यता नियम, ऐसी संख्याएं जिनके अंतिम अंक जीरो व पांच आए वह जीरो व पांच नहीं, जीरो या पांच, पांच से पूर्णतः विभाजित होंगी। ठीक है, जैसे पांच नौ सात दो एक एक सात, क्या ये पांच से विभाजित है? क्या ये पांच से पूर्णतः विभाजित है? क्या सी वाला पांच से पूर्णतः विभाजित है? ए के कुमार पाल कहता है हमारा नाम ना ही लेता है। कहा हो राजा, बच्चा, चच्चा, अगर तो नाम ले लिया तो तू अमर हो जावा का, या कुछ और हो जाए, जुगाड़ लग जाए तो कोनो अलग से। अरे कुछ अच्छा काम करा तो अच्छे भाषा में नाम लिया जाए, आंसर तो बताता ना एक बार, तो क्या करी तो नाम लेके। ऐसी संख्या जिनके अंतिम अंक जीरो या पांच आते हैं वो पांच से पूर्णतः विभाजित होती है। तो बी can say ये भी पांच से विभाजित है और ये भी है, बट ये नहीं है। ठीक है, बी और सी वाला है। तो सभी सीख गए एक से लेकर के दो से लेकर के पांच तक का विभाज्यता नियम। किसी को कोनो डाउट नहीं। चला देखा, छह का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई सिक्स। सही लिखा हूं स्पेलिंग का मैं? हम्म, हमें लागत है कुछ गलत है का। डिविजिबिलिटी सही है स्पेलिंग का हो? आगे बढ़े, सही है लगभग। मुरादें पूरी हो रही हैं सबकी, पूरी हो रही ना। डिविजिबिलिटी रूल बाई सिक्स क्या होता है ये? चलो बताओ, कोई भी एनीवन बताओ। ऐसी संख्या जो दो और तीन दोनों से विभाजित होना, ऐसी संख्याएं जो दो और तीन दोनों से पूर्णतः विभाजित हों वह छः से भी पूर्णतः विभाजित होती हैं। इसका थोड़ा लंबी कहानी है। जैसे पहला पाँच तीन दो, यानी पाँच तीन आठ दो दस, चार चौदह, चौदह चार अठारह। तो ये संख्या पहले तो दो से विभाजित होगी क्योंकि इसका लास्ट का डिजिट चार है, तो ये दो से विभाजित होगी। तीन से विभाज्यता नियम चेक करेंगे, पाँच तीन आठ दो दस चार चौदह चार अठारह, इनका योगफल अठारह है, तो अठारह तीन से डिवाइड होती है। तो आप कह सकते हो कि ये संख्या तीन से भी कंप्लीटली डिवाइड है। तो इनके लड़के बच्चे जिस दिशा में जा रहे हैं तो फिर इनके गार्जियन भी उसी दिशा में गए होंगे, समझ रहे हो? ये कमेंट वाले जो लोग यहाँ कमेंट में बसे हैं, ध्यान दें कि ये जो बाबा और बेबी बन के बात कर रहे हैं, एक तुम्हारी माँ के सिवा कोई तुम्हें प्यार नहीं कर सकता, ना करता है। अभी कर्नाटक की एक घटना थी बड़े दिल दहला देने वाली, ऐसी माताओं को मैं सभी को प्रणाम करता हूँ। उसमें एक माता जी ने क्या किया पता है तुम्हें? सोच भी नहीं सकते हो। उनकी एक बिटिया पढ़ती थी, बीटेक की थर्ड ईयर छात्रा थी, जहां तक मुझे पता है ऐसे कुछ था ना। एक लड़का पढ़ता था जो आईटीआई में सेकेंड ईयर का स्टूडेंट था, और वो सरकारी ऑफिस में किसी कार्यालय में लगभग दस हज़ार की नौकरी पे काम करती थी। उनकी एज लगभग पैंतालीस साल थी। उन्होंने सुना था कि किसी के मर जाने पर उनके घर वालों को मुआवजा मिलता है, और इसलिए उन्होंने सरकारी बस के आगे कूद करके सुसाइड कर लिया कि मेरे बच्चों को पैसा मिल जाएगा, जिससे उनकी कॉलेज की फीस लास्ट ईयर जो बाकी है नहीं हो पा रही वो हो जाएगा। समझ रहे हो? वीडियो काफ़ी वायरल है, देखना। तो तुम्हें क्या लगता है कि जो यहाँ चैटिंग कर रहे हो वो कुछ होने वाला है? टाइम वेस्ट ना करिए, अनुभव मैं ले चुका हूँ, तुम भी सीख लो। चलो आगे चलें, बी वाले में देखो, इसमें बताओ।
क्या ये छः से डिवाइड है, हाँ या नहीं बोलो? क्या ये छः से डिवाइड है या नहीं? अरे तुम लोग इस जमाने देश समाज से नहीं सीखते हो क्या? आलोक मौर्य ने पढ़ा लिखा करके एसडीएम बनाया, वो उनकी नहीं हुई। तुम्हें क्या लगता है कि तुम दो सौ उनतालीस का रिचार्ज करा दोगे तुम्हारी हो जाएगी? हाँ बताओ, मत परेशान रहो, ये बात दोनों पे लागू होती है। अपने आप को कामयाब बनाओ। एक चीज़ ये भी सच्चाई है, पता है, पढ़ाई तो होती रहती है, कुछ चीज़ें ज़रूरी भी हैं। लाइफ में किसी को भी ऊपर उठाओगे अगर ना, और अगर साथ में तुम भी नहीं उठे ना, तो साथ छूट जाएगा। भाई सिंपल सा लॉजिक है, अगर मैं इस बोतल को ऊपर उठाता हूँ और मैं सीधा नहीं उठ पा रहा हूँ, इतना ऊपर उठा दिया कि उसके ऊपर मैं खुद नहीं जा पा रहा हूँ, तो मेरा हाथ नीचे रह गया, मैं इसके बराबर नहीं जा पाया, तो बीच में कोई और आ जाएगा। समझ रहे हो? तो किसी को अगर ऊपर उठा रहे हो कोई भी चीज़, तो आपको खुद ऊपर उठने की हैसियत साथ साथ होनी चाहिए, तभी आप साथ रह सकते हो। ये जो दृश्यम फिल्म का लोग हीरा ठाकुर वाली चर्चा कर रहे थे ना, तब तक वो 300 बीघा जमीन का मालिक और 60 बसों का मालिक हो चुका था, ट्रांसपोर्ट ओपन किया था, खोला था, ऐसा कुछ है ना, तब वो नहीं गई उन्हें छोड़ के। और भैया इधर वाले केस में तो वो जैसे का तैसे रह गए, फोर्थ ग्रेड के एम्प्लॉय ही रह गए, इसलिए चली गई, समझ रहे हो? तो किसी को आगे बढ़ाना बुरी बात नहीं है, लेकिन कभी अपने से आगे मत बढ़ाना, और अगर अपने से आगे बढ़ा दिए तो गड़बड़। पहले देखिए ये दो से विभाजित है पूर्णता, है ना? देखो ये समझो पहले, अब छोड़ो सब। तीन से डिवाइड है या नहीं? नौ आठ सत्रह, सत्रह सात चौबीस, सत्रह तीन बीस, चार चौबीस, दो छब्बीस, छब्बीस पाँच इकतीस, इकतीस छः सैंतीस, कितना होगा सैंतीस। ये तीन से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, अगर तीन से डिवाइड नहीं है सो ये छः से भी डिवाइड नहीं होगी। क्या होगी ये? छः से भी डिवाइड नहीं होगी। लिख लो फट से, आगे बढ़े, कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं। तो छः का विभाज्यता नियम समझ गए? अच्छा एक और बताओ, ध्यान से देखना, बताना। सी वाला क्या ये सी वाला तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? हाँ नहीं बताओ, यस या नो? अंजनी, हाँ कमेंट आ रहा है। वर्तिका जल्दी कर भैया, बताओ ना जल्दी जल्दी। क्या ये तीन से डिवाइड है? क्या ये दो से डिवाइड है? और क्या ये छह से डिवाइड है? यस यस यस। पहला कंडीशन, आओ चलो, ये दो से डिवाइड है क्योंकि इसका लास्ट का डिजिट दो है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का डिजिट जीरो दो चार छः आठ होता है, दो से डिवाइड होती है। पहला कंडीशन पास। दूसरी कंडीशन, इनके अंकों का योगफल अगर तीन से डिवाइड है तो तीन से भी डिवाइड होंगी। नौ पाँच चौदह तीन सत्रह दो उन्नीस एक बीस पाँच पच्चीस दो सत्ताईस, सत्ताईस तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है, तो ये पूरी नंबर भी तीन से डिविजिबल होगी। और जब ये दो और तीन दोनों से डिवाइड हैं तो डंके के चुप पे कह सकते हो तुम कि छह से भी ये डिवाइड होंगी, क्योंकि दो गुणा तीन बराबर छह होता है भैया। डिवाइड मीन्स कंप्लीटली डिवाइड होना, ठीक है। इसके आगे है सात का विभाज्यता नियम, मैं बताऊंगा नहीं यहाँ पर, इसका कोई मतलब नहीं, थोड़ा लंबा है वो, उसको सीखने से अच्छा है तुम ऐसे कर लेना, ठीक है। लिखो आठ का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई एट। चलो ये क्या होता है, आठ का विभाज्यता नियम बताइए, डिविजिबिलिटी रूल बाई एट। चल भैया आओ। ऐसी संख्याएं जिनके, ऐसी संख्याएं जिनके इकाई दहाई व सैकड़ा, इकाई दहाई व सैकड़ा से बनी संख्याओं, संख्या बनी संख्या, ठीक है, आठ से पूर्णता विभाजित है, पूर्णता विभाजित है, वह पूरी संख्या भी आठ से पूर्णतः विभाजित होगी, कंप्लीटली डिविजिबल होगी। सभी को सही दिख रहा है ना? बढ़िया। जैसे समझो, देखिए यहाँ पे मैं बना रहा हूँ, समझिए। क्या ये आठ से डिवाइड है? इसको चेक करने के लिए इन तीनों अंकों को निकालोगे तो नौ पाँच नौ क्या आठ से डिवाइड होगी? नहीं, कभी नहीं। अगर ये आठ से डिवाइड नहीं होगी तीन जो ये बन रहा है इन तीनों से, तो ये पूरी संख्या भी आठ से डिवाइड नहीं होगी। ठीक है, ये तरीका है। क्या ये आठ से डिवाइड होगी? यस या नो? लास्ट के तीन अंक निकाला भैया। नौ सौ अड़सठ क्या आठ से डिवाइड है? बिल्कुल है, पक्का है। अगर नौ सौ अड़सठ आठ से डिवाइड है तो ये पूरी बड़ की संख्या भी आठ से डिवाइड होगी। रितु समझ में आ रहा है? महिमा यादव, अंजनी, नेहा, प्रिया, गोल्डी, शुभम, सब लड़कियां लड़कियां पढ़ रही, लड़कवे कहाँ गए भाई? हाँ, किसी को कोई तकलीफ, कोई दुख दर्द? अरे मतलब इस क्लास में, बाकी तुम्हारी जिंदगी में वैसे भी सब दर्द ही दर्द है। चलें आगे। जिंदगी में किसी भी प्रकार के दुख दर्द और टेंशन और डिप्रेशन का एकमात्र कारण है रिश्ता, रिलेशन। वो किसी प्रकार का भी किसी से भी हो सकता है, चाहे कोई इंसान से, किसी वस्तु से या किसी और भी चीज से। तो ये आठ से कंप्लीटली डिवाइड है। अब बताइए क्या ये संख्या आठ से डिवाइड है? अगर इसे हम सवाल नंबर लिख लो इसे जैसे है, बनवे ना करेगा यार इसे।
एक मिनट रुको, फिर वही जाके कुछ बनेगा। चलो, क्या ये आठ से डिवाइड है? यस या नो? इसके लास्ट के तीन अंक मिलाओ। चलो 640 है, क्या 640 आठ से डिवाइड है? अगर हाँ तो आप बहुत ही प्यार से कह सकते हो कि ये पूरी मोटकी संख्या भी आठ से डिवाइड होगी, अन्यथा ऐसा नहीं है तो फिर नहीं होगी। कट जाएंगे भैया, होंगे आठ अठाई चौंसठ, आठ अठाई चौंसठ और जीरो अस्सी आएगा। सो you can say ये पूरी संख्या आठ से डिवाइड है। ठीक है ऋषिकेश समझ में आ रहा है? प्रियांशी आ रहा समझ में? तो ये आठ का डिविजिबिलिटी रूल हो गया और नौ की बात कर लेते हैं। चलो नौ का विभाज्यता नियम, ये यही तीन का हिस्सा है, लिख लो भैया, लिखो लिखो। डिविजिबिलिटी रूल बाई थ्री, थ्री nine nine nine. ऐसी संख्याएं जिनके अंकों का योगफल नौ से कंप्लीटली डिवाइड होगा वो पूरी संख्या नौ से डिवाइड होगी। समझ गए? वही जो तीन वाला नियम है सेम नौ वाला है, same to same, same to same. ऐसी संख्या जिनकी क्या अंकों का योगफल नौ से डिवाइड होगा वो पूरी संख्या भी नौ से डिवाइड होगी, बस यही। अगला दस में आ जाओ, सबसे आसान है ये। थोड़ा रुक जाता हूं अब मैं, रुकना सीख लिया हूं, वरना मैं नॉन स्टॉप बोलता था। डिविजिबिलिटी रूल बाई टेन, जितना आसान ये है इतना आसान तो दुनिया में कुछ है ही नहीं है। किसी की चुंगली करना भी उतना आसान नहीं है। ऐसी संख्या जिसका अंतिम अंक जीरो होगा, सिर्फ वही और वही दस से कंप्लीटली डिवाइड होगी, जिसका अंतिम अंक शून्य होगा बस।
तुम लोगों को गाना सुनाई पड़ रहा था का अभी? ये माइक का कमाल है, गाना नहीं सुनता ये, सिर्फ मेरी आवाज़ सुनता है। और बताओ किसी को कुछ कहना है? हंस रहा था ना, बकताही ना करो वरना निकाल दिए जाओगे यहाँ से। तो ये हो गया ग्यारह का विभाज्यता नियम, काफी लंबा चौड़ा है, इसका कोई मतलब है नहीं आपके इस सिलेबस के अकॉर्डिंग, केवल यहीं तक था, ठीक है। इसके आगे अभ्यास प्रश्न और चीजें पढ़ेंगे हम कल, क्योंकि अब आज इससे ज्यादा सही नहीं है, ज्यादा हो जाएगा हजम नहीं होगा, ठीक है। तो अच्छा जी, अब हम चलते हैं। कुछ कहना है किसी को तो बताओ, चलो थोड़ा बातचीत करते हैं ना, मजा आता है ना। और बताओ आप लोग कहाँ से हैं, जिला बताओ अपना, राज्य का नाम बताओ, साथ साथ में इधर भी देखो। अगर आप सभी को बिल्कुल भी maths नहीं आती, किसी को भी मैथ में कुछ भी नहीं आता, एकदम गदहा गोल है एकदम मैथ में, बुरा नहीं मानना, दिल पे नहीं लेना, बगल में रखना, तो मैथ सिखाने की पूरी गारंटी है। और इस गारंटी में भैया हम कोई बाबा और हकीम नीम हकीम नहीं है कि हम कोई दे देंगे जुगाड़ आ जाएगा, तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो हम ganit सिखाने की पूरी सौ परसेंट गारंटी लेते हैं। ज्वाइन करें सावन बैच, उसका पोस्टर नहीं था सो मैंने ये दिखा दिया। सावन बैच इक्कीस तारीख से आ रहा है, फीस लगभग में इतना ही पे करनी है, ठीक है। नीचे स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, संपर्क करें। एक आसान तरीका बताएं, PVR study ऐप में जाकर के ये संकल्प 2.0 बैच अगर इनरोल कर लेते हैं, इसमें पेमेंट कर देते हैं, तो आपको सावन बैच के कंटेंट ऑटोमेटिक मिल जाएंगे, ठीक है। इसमें इनरोल नहीं होंगे आप क्योंकि इसमें सीट नहीं है। इसमें 14 जुलाई को सीट भी खत्म हो गई, ऑफर भी खत्म हो गया, लेकिन इसमें ज्वाइन का ऑप्शन दे दिया गया, ज्वाइन आप कर सकते हो, ठीक है। इनरोल नहीं होंगे, पेमेंट हो जाएगा ऑटोमेटिक, आप संकल्प उसमें सावन बैच में चले जाएंगे, ठीक है। महिमा गोरखपुर यूपी से हैं, शिल्पा फर्रुखाबाद यूपी से हैं, अनुज इलाहाबाद से हैं, नीतीश बिहार से हैं, रितु गोरखपुर से हैं, आरती राय उत्तराखंड देहरादून से, पप्पू फिरोजाबाद से हैं। और बताओ सभी कहाँ कहाँ से हो भैया? क्लास आपकी चलती है प्रयागराज उत्तर प्रदेश से, यानी इलाहाबाद से। और वैसे हमारा होम टाउन सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश में भी है, कभी कभी हम वहाँ भी जाते हैं।
और कुछ किसी को कहना है? बलिया से अंजनी यादव, मुजफ्फरनगर से भी कुछ है कोई? चलें फिर खत्म करें कहानी आज की। चलो देख लो एक बार, थोड़ा थोड़ा देख लो। ये बैच है आपकी जो अभी चल रही है, इसका थंबनेल पहचान लो, इसे मेरा शकल पहचान लो। आज तक मैंने थंबनेल में फोटो नहीं बदलवाया, यही शर्ट था। ये ये प्यार में पढ़ने के पहले की शकल थी, ये प्यार में पढ़ने के बाद की शकल जो तुम देख रहे हो, दोनों में अंतर लग रहा है ना? बस इतने से बहुत कुछ सीख जाओ। लास्ट में बहुत सीक्रेट बताया हूँ। अरे उसके पहले भी पढ़ा था लेकिन कम पढ़ा था, ये ज्यादा पड़ गया, इसके बाद बदल गई। चलो चलते हैं फिर, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और अपना और अपनी वाली का ख्याल रखें, नहीं कोई और रखने लगेगा फिर आपको दिक्कत होगी।